Welcome back everyone to the online e-learning platform of Singhkori Education. तो स्टूडेंट्स, मैं आपको पी ब्लॉक एलिमेंट्स पढ़ा रहा था और आज हम पी ब्लॉक एलिमेंट्स में बढ़ चुके हैं एक नए सब टॉपिक पर, जो कि है आपका ग्रुप 17 एलिमेंट्स, जिन्हें हम Halogen Family के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो आज का जो लेक्चर है वो बड़ा ही बेसिक सा लेक्चर होने वाला है। मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्यों हम Halogen Family को Halogen Family कहते हैं, उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स आते हैं, उनका क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है और उनकी कुछ स्पेसिफिक रिएक्शंस हैं, जैसे कि वो वाटर के साथ रिएक्ट करके क्या बनाते हैं और क्यों बनाते हैं, क्या ऑक्सीडेशन स्टेट्स रहती है, ये सारी की सारी चीज़ें आज डिस्कस करने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप बात करें Halogen Family की, तो इसमें 6 एलिमेंट्स आते हैं: fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine और टेनेसियम। ठीक है, इसको मैं आपको याद करना भी बता देता हूँ। ठीक है, अगर बात की जाए सबसे पहले आपके ग्रुप 17 एलिमेंट्स में, तो इसमें कितने एलिमेंट्स आते हैं स्टूडेंट्स? 6। कौन कौन से? Fluorine, chlorine, chlorine, bromine, iodine, astatine और टेनेसियम। ठीक है स्टूडेंट्स, ये 6 एलिमेंट्स आते हैं आपकी Halogen Family में। ये तो बात है। अब बात करते हैं इसी में कि आप कैसे इनको याद कर सकते हैं। तो इसकी जो शॉर्ट ट्रिक रहने वाली स्टूडेंट्स वो रहेगी, फिर कल बाहर आएगी आंटी टेरेस पर। ठीक है, तो ये एक बड़ी सी सिंपल सी ट्रिक हो गई कि फिर कल बाहर आएगी आंटी टेरेस पर। ठीक है, तो इससे आप याद रख सकते हैं कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटाइन और टेनेसियम, ये 6 एलिमेंट्स हैं जो कि आपके ग्रुप 17 एलिमेंट्स में आते हैं। ये स्टूडेंट्स कौन सा है आपका? ये है आपका ग्रुप नंबर 17। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब बात की जाए आपके जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, तो मैंने आपको बताया था जो आपका ग्रुप रहता है उतने ही आपके वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन रहते हैं। तो इसका ग्रुप नंबर कितना है? 17। तो जो लास्ट डिजिट होगा इसका वो कितना है स्टूडेंट्स? वो है इसका 7। तो इसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? 7। तो जो पी ब्लॉक का जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था वो क्या था, वो मैंने आपको बताया था, वो था ns2 np 1 से 6। ठीक है, तो 7 इलेक्ट्रॉन्स है, तो इसका जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा स्टूडेंट्स वो हो जाएगा ns2 np5। और मैंने आपको बताया था यहाँ पर n क्या डिनोट करता है, n denote करता है नंबर ऑफ शेल। तो अगर बात करें आपके फ्लोरीन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तो वो हो जाएगा 2s2 2p5, ठीक है। सिमिलरली आपका क्लोरीन का हो जाएगा 3s2 3p5, ऐसे ही आपके इसका हो जाएगा 4s2 4p5। अगर ऐसे ही आप सिमिलरली बात करेंगे तो आप लिख सकते हैं कि आयोडीन का होगा आपका 5s2 5p5, ठीक है स्टूडेंट्स। एस्टेटाइन का हो जाएगा आपका 6s2 और 6p5, ठीक है। और इसका हो जाएगा आपका 7s2 7p5, ठीक है। तो ये तो रही आपकी याद करने की ट्रिक कि आप कैसे इसको याद कर सकते हैं। फिर कल बाहर आएगी आंटी टेरेस पर, ठीक है। ये रहे इसके आपके जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और ये रहा आपका पूरा पी ब्लॉक का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप सबसे पहले याद कर सकते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। उसके बाद ये हो गई आपकी इसकी ट्रिक और ये रही आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस, ठीक है। ये तो बात होगी जनरल सी। अब हम बात करते हैं इसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ पे कि एटॉमिक रेडियस पे क्या डिफरेंस आता है या फिर आपकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पे क्या डिफरेंस आता है, ठीक है। तो आप इसको सबसे पहले नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ इसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ के बारे में, ठीक है स्टूडेंट। अगर इसी में हम बात करें इसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ में, तो मैंने आपको बताया था एटॉमिक रेडियस जो होती है वो टॉप टू बॉटम जाते हैं तो इंक्रीज होती है। और क्यों इंक्रीज होती है वो आप अभी देख भी पा रहे थे कि आप फ्लोरीन से आयोडीन तक आ रहे थे तो आपके नंबर ऑफ शेल्स का इंक्रीमेंट हो रहा था। नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होंगे तो आपकी एटॉमिक रेडियस इंक्रीज होगी। तो स्टूडेंट्स इसमें फर्स्ट पॉइंट हो जाएगा कि जो आपकी एटॉमिक रेडियस होती है ना वो होती है टॉप टू बॉटम, क्या होती है, इंक्रीज होती है। क्या होती है स्टूडेंट्स, टॉप टू बॉटम जो आपकी एटॉमिक रेडियस होती है वो इंक्रीज होती है, ठीक है। इसी में जो सेकंड प्रॉपर्टी हो जाएगी स्टूडेंट्स वो हो जाएगी आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इसके बारे में भी मैंने आपको ग्रुप 16 में भी बता दिया था, ठीक है। मैं फिर से बता देता हूँ। टॉप टू बॉटम अगर आप जाते हैं तो आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है। क्या होती है, आप टॉप टू बॉटम जाते हैं तो आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है, ठीक है। थर्ड जो इसमें प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट रहने वाली है स्टूडेंट्स वो रहने वाली है आपकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। क्या रहने वाली स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। इसका ट्रेंड भी सेम रहता है, आप टॉप टू बॉटम अगर जाते हैं तो आपकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी डिक्रीज हो जाती है। फोर्थ इसमें जो प्रॉपर्टी रहती है स्टूडेंट्स वो रहती है आयोनाइजेशन एंथैल्पी। ये भी आप अगर टॉप टू बॉटम जाते हैं तो आपकी डिक्रीज होती है। क्या होती है स्टूडेंट्स, टॉप टू बॉटम में ये आपके डिक्रीज होती है। तो ये तो रहा आपकी प्रॉपर्टीज का ट्रेंड, ठीक है। अब मैं आपको कुछ एक्सेप्शंस बता देता हूँ कि क्या क्या एक्सेप्शंस रहते हैं। मतलब ये सारा जो था आपका, ये कौन सा ट्रेंड है, ये आपका है जनरल ट्रेंड। बट आप सभी को पता है कि आपकी केमिस्ट्री में बहुत ही सारे एक्सेप्शंस रहते हैं और वही एक्सेप्शंस आपसे आपके टीचर्स भर भर के पूछते हैं। तो इसी में अगर एक्सेप्शंस की बात करें तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले एक्सेप्शन की, तो जो आपकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है उसका अगर आप जनरल ट्रेंड लिखें तो टॉप टू बॉटम आपकी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो आपके हिसाब से जो ट्रेंड आना चाहिए आपकी Halogen Family में, वो आना चाहिए कि जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो फिर कल बाहर आएगी, ठीक है। मतलब सबसे ज़्यादा होना चाहिए फ्लोरीन का, फिर होना चाहिए क्लोरीन का, फिर होना चाहिए ब्रोमीन का और फिर होना चाहिए आयोडीन का। बट अगर ये ट्रेंड आप एग्जाम में लगा आते हैं स्टूडेंट्स तो आपके मार्क्स कट जाएंगे, मतलब ये जो आंसर है आपका रॉन्ग है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा और क्यों होगा, क्या रीज़न रहता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहले आप इसका सही आंसर नोट कर लीजिए। ये क्लोरीन की ज़्यादा होती है फ्लोरीन से, फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन। अब जो इसका रीज़न होता है स्टूडेंट्स वो यह रहता है कि आपको पता है आप टॉप टू बॉटम जाते हैं तो आपकी एटॉमिक रेडियस इंक्रीज होती है। तो फ्लोरीन जो होता है वो आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम तो होता है, तो उसकी जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होती है वो तो बहुत ज़्यादा होती है, बट जो आपका फ्लोरीन है उसकी जो साइज़ है वो बहुत ही कम हो जाती है, मतलब उसके पास जो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं उनकी कैपेसिटी कम हो जाती है। आप ऐसे समझ सकते हैं स्टूडेंट्स, आप सपोज कीजिए आपको पता है इसकी जो वैलेंस शेल है इलेक्ट्रॉन में, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, 5। कितने इलेक्ट्रॉन है, 1 2 3 4 5, ठीक है। ये पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब सिमिलरली अगर हम क्लोरीन की बात करते हैं तो क्लोरीन के पास भी वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 5, बट जो इसका शेल है वो बड़ा है, ठीक है। तो ये आप सपोज कर लीजिए ये आपका मकान मालिक है, क्या है, मकान मालिक, ठीक है। ये मकान मालिक चाहता है कि आपके पास और किराएदार आए, बट यहाँ पर जो सारे पहले से जो किराएदार हैं उनका एक स्ट्रॉन्ग इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन लगता है, मतलब वो आपके रूम में आएगा, जो नया किराएदार होगा वो किसी ना किसी के रूम में आएगा, तो सबको कुछ ना कुछ दिक्कत होती है, इसलिए सारे के सारे उसका विरोध करते हैं, ठीक है। वहीं अगर इस वाले रूम में बात करें तो यहाँ मकान मालिक को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता कि किराएदार आए या ना आए, बट जो दूसरा किराएदार आएगा उसके पास अनअवेलेबल रूम है, मतलब उसके पास वेकेंट रूम है, तो वो आएगा तो उसे इतना रिपल्शन नहीं झेलना पड़ेगा। इसीलिए जब आपका इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी वाले कंसेप्ट में जब नया इलेक्ट्रॉन एडिशन होता है तो इसकी जो साइज है वो बहुत ही कम रहती है, इसीलिए जो आपकी क्लोरीन है उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज़्यादा हो जाती है as compare to fluorine, और बाकी का ट्रेंड इसका एज it is रहता है जो जनरल वाला फॉलो होता है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन है और इसे आप स्टार मार्क कर लीजिए, ठीक है।
इसी में एक जनरल सा और क्वेश्चन है एक्सेप्शंस का, वो भी जनरली पूछ लिया जाता है स्टूडेंट्स, वो देख लीजिए आप, वो क्या है। मैंने आपको ग्रुप 17 में बताया था बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है वो बॉन्ड को ज़्यादा अच्छे से पकड़ पाता है, स्ट्रांगली अपनी साइड इलेक्ट्रॉन्स को रख पाता है, तो उनकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है। ये होता है जनरल ट्रेंड, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से। बट एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कि F2, Cl2, Br2 और I2, इनमें से आप बताइए कि बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर क्या रहने वाला है। तो अगर जनरल ट्रेंड की बात करें स्टूडेंट्स, तो जनरल ट्रेंड के हिसाब से आनी चाहिए थी F2, Cl2, Br2 then I2, ठीक है, because fluorine की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, आपको पता है जो फ्लोरीन होता है वो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है। और ये क्यों होता है? Because इसको सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है ताकि ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सके, ठीक है। बट अगर बात करें इसके बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की, तो इसका जो ऑर्डर आता है ना स्टूडेंट्स, वो आता है Cl2, Br2, then F2 और then I2। मतलब जो आपका फ्लोरीन होता है वो थर्ड नंबर पे चले जाता है, और इसका भी सेम रीजन रहता है because of smaller size of F2 atom and due to the strong interatomic repulsion, ठीक है। तो ये दोनों रीजन सेम रह जाते हैं, तो आपका ये भी जो एक्सेप्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट रह जाता है। और आप इसको क्रॉस मार्क कर लीजिए, आप इसको क्रॉस मार्क कर लीजिए कि आपको यही नहीं लगाना है बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी वाले कंसेप्ट में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा, तो आप इसका पहले जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो स्टूडेंट्स I hope आप सभी ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं आपकी इंपॉर्टेंट रिएक्शंस की। कुछ मैं आपको बताता हूँ कि क्या प्रॉपर्टीज रहती है। सबसे पहले बात की जाए आपकी Halogen Family की, तो ये एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रहते हैं स्टूडेंट्स। और ये क्यों रहते हैं स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, इसका भी मैं डिटेल डिस्कशन दे देता हूँ आपको, ठीक है। तो बात की जाए कि ये क्या रहते हैं, ये आपके रहते हैं स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अगर जो कंपाउंड स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा, मतलब खुद का क्या करवाएगा, रिडक्शन करवाएगा, जस्ट अपोजिट होता है स्टूडेंट। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए, ये क्या होते हैं, ये आपके होते हैं, ये आपके होते हैं स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, मतलब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। इसका मतलब खुद का क्या करवाते हैं, ये करवाते हैं रिडक्शन, ठीक है। तो यहाँ तक बात हो गई कि ये तो होते हैं आपके स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और ये क्या करवाते हैं, खुद का क्या करवा लेते हैं, ये करवा लेते हैं रिडक्शन, ठीक है। जैसे बात की जाए F2 की, तो F2 water के साथ रिएक्ट करता है और क्या बना लेता है स्टूडेंट्स, ये बनाता है HF, ठीक है। ये आपका HF बना लेता है और ये आपको दे देता है O2। ये तो हो गई इसकी फर्स्ट रिएक्शन। इसमें आप देख पा रहे होंगे जो आपका फ्लोरीन है इनिशियली कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट पे है, इनिशियली 0 ऑक्सीडेशन स्टेट पे, जबकि यहाँ पर बात करें तो ये -1 हो गया, मतलब 0 से -1 हो गया, मतलब फ्लोरीन का क्या हुआ है, रिडक्शन हो गया। क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। सेकेंड अगर सिंपली बात करें Cl2 की, तो अगर इसको हम H2O के साथ रिएक्ट करते हैं तो स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा क्वेरीज आती रह रही है, सर इसमें तो कुछ और बन रहा है, इसमें कुछ और बन रहा है, तो रिएक्शंस लिखते कैसे हैं स्टूडेंट्स। देखिए रिएक्शंस लिखी जाती हैं, आपको फ्लोरीन को वाटर के साथ रिएक्ट करवाया जाता है और जो फाइनली आपको रियल में प्रोडक्ट मिलता है उसे स्पेशलाइज आपके सामने लिख दिया जाता है। बट हम समझ सकते हैं, मैं आपको बताता हूं कि क्यों इसमें जो स्ट्रक्चर्स बने वो डिफरेंट है एज कंपेयर टू इसमें। पहले मैं आपको इसमें बता देता हूँ, इसमें आपका बनता है HCl plus आपका बन जाता है HOCl। तो बच्चों के मन में ये क्वेश्चन बहुत बार आता रहा है कि सर इसमें HOCl बन गया, ठीक है हमने मान लिया, बट इसमें HOF क्यों नहीं बना, ठीक है स्टूडेंट्स। इसका एक स्पेसिफिक रीजन रहता है, ठीक है। अगर हम सिंपली आगे बात करें उस रीजन को बताने से पहले, बाकी जा सारे कंपाउंड में सेम रहेगा। देखिए अगर आप Br2 के साथ रिएक्ट करेंगे तो ये HBr बन जाएगा प्लस HOBr बन जाएगा, बट आपका जो फ्लोरीन होता है ना ये सिर्फ O2 बनाता है। रीजन आप ऑक्सीडेशन स्टेट का अगर कंसेप्ट यहाँ देखेंगे ना तो खुद को ही समझ आ जाएगा। आप यहाँ पर देखिए Cl कितने में, -1 में, H कितना है +1, ठीक है। बट अगर आप यहाँ पे HOF बनाते तो आप सपोज कीजिए क्या होता, ऑक्सीजन आपका कितना होता -2, H कितना होता +1, तो फ्लोरीन को क्या होना पड़ता, मतलब फ्लोरीन आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और आपको पता है अगर आपको ऑक्सीजन को प्लस करना है तो ऑक्सीजन सिर्फ एक में ही प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट 2 शो करता है। कौन सा कंपाउंड, OF2। बहुत अच्छे से डिटेल में मैंने आपको याद करवाया था कि सिर्फ OF2 में ही आपका जो ऑक्सीजन है वो +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, बाकी किसी में नहीं करता है। तो इसलिए आपका HOF नहीं बनता है और HOCl और HOBr बन जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इसी में हम आगे बढ़ जाते हैं और मैं आपको बताता हूँ इसके मेन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के बारे में कि हेलोजन्स को ही Halogen Family क्यों कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स वर्ड से ही पता लगता है, हेलोजन जो वर्ड है वो एक ग्रीक वर्ड से लिया गया है। किस वर्ड से लिया गया है? ग्रीक वर्ड से। उसमें जो आपके हेलो का मतलब होता है वो होता है सेल्ट। क्या होता है स्टूडेंट्स? सेल्ट। और जो आपके जैन का मतलब होता है उसका मतलब होता है बॉर्न। ठीक है, तो सेल्ट प्लस बॉर्न से आपका बनता है सेल्ट प्रोड्यूसर्स। ठीक है, तो आप सभी को पता है जो आपकी हेलोजन फैमिली के कंपाउंड्स होते हैं वो सारे के सारे सेल्ट प्रोड्यूसर्स रहते हैं। और सेल्ट प्रोड्यूसर्स क्यों रहते हैं स्टूडेंट्स? क्योंकि ये रहते हैं 17th period के एलिमेंट्स। इनके जो ऑक्टेट जो होता है उसमें एक इलेक्ट्रॉन की कमी रहती है, मतलब इनके ऑक्टेट में 7 इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं और एक इलेक्ट्रॉन्स इनको और चाहिए होता है मोक्ष की प्राप्ति के लिए। ये चाहते हैं कि हमें भैया कैसे भी करके एक इलेक्ट्रॉन दे दो, हम सब कुछ कर लेंगे, बस हमें एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो इसी के लिए ये हर किसी कंपाउंड के साथ, सोडियम हो गया, हर किसी मेटल के साथ रिएक्ट करते रहते हैं और अपना, ताकि इनका ऑक्टेट कंप्लीट हो सके। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे बात हो गई स्टेबिलिटी की। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि हेलोजन फैमिली को ही हेलोजन फैमिली क्यों कहा जाता है, because ये एक सेल्ट प्रोड्यूसर्स रहते हैं बहुत सारे, और सेल्ट प्रोड्यूसर वर्ड लिया गया है एक ग्रीक वर्ड से जिसका मीन्स होता है हेलोजन। ठीक है स्टूडेंट, तो I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। मैंने आपका एक इंट्रोडक्शन करवा दिया है हेलोजन फैमिली से, मैंने इसके सारे आपको एलिमेंट्स याद करवा दिए हैं, इनकी क्या क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहता है और क्या क्या इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज रहती है और उनमें क्या क्या एक्सेप्शंस रहते हैं वो भी आपको अच्छे से बता दिया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको नोट्स और पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.